हेलो प्यारे बच्चों, welcome to Step Up Academy. I am Ruchi Upadhyay, your chemistry mentor, और लेकर आई हूँ आपके सामने क्या class 10th का जो हमारा फर्स्ट चैप्टर चल रहा है। अब स्टार्ट होगा मेन क्या important important topic, that is chemical equation and how to balance them. ठीक है ना, आपको मैंने chemical reaction समझा दिया है कि कैसे हम chemical reaction करते हैं। ठीक है ना, chemical reaction में रिएक्टेंट क्या होते हैं, प्रोडक्ट क्या होते हैं, ये आप समझ चुके हो बहुत अच्छे तरीके से। लेकिन अब आपको क्या जानना है कि हम chemical equation कब बोलते हैं। ठीक है ना, जब हम उसको सिंबल से शो करते हैं या फॉर्मूला से शो करते हैं, यही होता है ना। तो अब हम बात करेंगे chemical equation की और उसको बैलेंस करने की, क्योंकि भाई सबसे ज़्यादा परेशानी कहाँ होती है, बैलेंस करने में। हम यही कंफ्यूज रहते हैं कि कहाँ कितना और कहाँ कितना रहेगा। तो हम क्यों करते हैं बैलेंस करना, क्यों ज़रूरी है, और बैलेंस करते हैं तो हमें क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, उसके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं डिटेल में। तो पहले तो हम ये जान लें कि what is chemical equation. Chemical reaction तो वैसे आप जानते ही हो, है ना, सिंपल सी बात है। जब रिएक्टेंट दो या दो से ज़्यादा आपस में रिएक्शन करते हैं और एक नया प्रोडक्ट बनाते हैं, एक नई प्रॉपर्टी का प्रोडक्ट बनाते हैं या सब्सटेंस बनाते हैं, हम उसको बोलते हैं chemical reaction, है ना। अब आपके बुक में, NCERT के बुक में एक ये क्वेश्चन भी दिया हुआ है, और वो क्वेश्चन क्या है, chemical equation. अब chemical equation में पूछा है कि what is chemical equation, मतलब आप कैसे बताओगे कि chemical equation क्या होता है। देखिए क्या है, कोई टेंशन नहीं है, हमारी जो chemical reaction है वही वही chemical equation है, कोई ऐसा कोई डिफरेंस नहीं है। बस अंतर क्या है, अभी तक आप जैसे वर्ड इक्वेशन यूज कर रहे थे, magnesium oxide, magnesium will react with oxygen, it will form magnesium oxide, ऐसे बोलते थे। अब इनको आप क्या करोगे, सिंबल्स या फॉर्मूले से रिप्रेजेंट कर दोगे, और सिंबल और फॉर्मूले से आप रिप्रेजेंट करोगे तो वो chemical equation कहलाता है और कुछ अंतर नहीं आता। तो यही लिखा है कि हम तो पहले देख लें कि व्हाट इज chemical equation जो हमें पढ़ना है सिंपली। फिर यहाँ पे ये भी टॉपिक दिया है why do we balance them, तीसरा है how can we balance them. तो भाई पहला पॉइंट क्या पढ़ना है अपने को कि chemical equation है क्या, जिसकी कहानी मैंने आपको पूरी अभी तक सुना दी है। तो क्या है chemical equation, देखिए आपके सामने आ गया। और वो क्या बोल रहे हैं, यही बोल रहे हैं भाई, सिंबल से शो करो, फॉर्मूले से शो करो किसी भी रिएक्शन को, तो वो क्या कहलाता है, chemical equation कहलाता है। The method of representing a chemical reaction with the help of symbols, ठीक है, एंड फॉर्मूलेस, ठीक है, किसी सब्सटेंस का कोई फॉर्मूला हो सकता है, सिंबल हो सकता है, वो chemical reaction में जब इन्वॉल्व होते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं, chemical equation बोलते हैं। तो क्या बोला जा रहा है, the method of representing a chemical reaction with the help of symbols and formulas of the substance involve in it is known as chemical equation. Clear है? कोई कंफ्यूजन नहीं है। चलिए हम देख लेते हैं यदि कहीं कंफ्यूजन आता भी है तो कैसे उसको अपने को क्लियर करना है। देखिए यहाँ पर आपके सामने एक इक्वेशन लगी हुई है, ये रिएक्शन है और क्वेश्चन था व्हेन कार्बन बर्न, ठीक है, कार्बन को ये देखिए कार्बन लिखा है, बर्न करते हैं। भाई बर्निंग होगी तो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होगी, तो यहाँ लिखा है बर्न इन ऑक्सीजन, यहाँ ऑक्सीजन आ गया। टू फॉर्म कार्बन डाइऑक्साइड, ये एक वर्ड इक्वेशन है, it is a word equation. क्या बोलेंगे बच्चों इसको? इसको बोला जाएगा वर्ड इक्वेशन, क्योंकि ये वर्ड फॉर्म में लिखा है। अब इसी को जब मैं फॉर्मूला और सिंबल से प्रेजेंट कर दूंगी तो ये क्या हो जाएगा हमारा, देखिए यहाँ पे दिखाई पड़ा है। अब हम किसको कैसे शो करेंगे, कार्बन को मैंने शो कर दिया सी से, ऑक्सीजन को शो कर दिया ओ टू से, अब क्या बन गया सी ओ टू बन गया। तो ये हमारी जो है ये chemical equation जो है, मतलब जब सिंबल और फॉर्मूले में हम इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो ऐसे रिएक्शन, ऐसा chemical reaction जब हम उसको फॉर्मूले से या सिंबल से डिनोट करते हैं, उस रिएक्शन में करते हैं, तो वो कहलाता है chemical equation. यहाँ पर ये रिएक्टेंट है, ये आपको पता ही है कि जो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं वो रिएक्टेंट है, मैंने लास्ट वीडियो में समझाया हुआ है। जब नया सब्सटेंस बनता है नई प्रॉपर्टी का, वो हमारा क्या होता है, प्रोडक्ट होता है। तो ये चीज भी आपको क्लियर हो गई, व्हाट इज chemical equation. अब बात आती है सबसे बड़ी वो ये कि why do we balance them, हम इसे बैलेंस क्यों करते हैं। और सबसे बड़ा परेशानी भी यही है भाई, बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं NCERT में, सारे के सारे क्वेश्चन बैलेंस करने पे मोस्टली रहते हैं कि ये रिएक्शन को बैलेंस करिए, ये कौन सी रिएक्शन है, इसमें क्या चीज़ हो रहा है, कमी कहाँ क्या चीज़ है, कौन से लॉ को फॉ-, ये फॉलो कर रहा है, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि why do we balance them, हम इसे क्यों बैलेंस करते हैं। तो यहाँ लिखा है a balance chemical equation has an equal number of atom of different element in the reactant and product. ठीक है, तो पहले तो हम बैलेंस इक्वेशन को जान रहे हैं कि क्या है। वो क्या बोल रहे हैं कि रिएक्टेंट में, रिएक्टेंट में जितने भी आपके एटम्स हैं, एलिमेंट्स हैं, वो इक्वल होते हैं किसके, प्रोडक्ट के। प्रोडक्ट में भी उतने ही आपके, आ, जो एलिमेंट्स हैं या एटम है उतने ही होंगे। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर फोर है तो यहाँ पे थ्री होंगे, हमें दोनों जगह पे क्या चाहिए, फोर चाहिए। उन्होंने ये बात बोली है कि ये चीज़ कंडीशन रहती है यहाँ पर। दूसरी बात जो ये बोल रहे हैं कि अब क्वेश्चन है कि why do we need to मतलब बैलेंस chemical equation, इस मतलब हमें ऐसे ज़रूरत क्या है, मतलब हम ये जान गए कि बैलेंसिंग क्या है, लेकिन ज़रूरत क्या है इसको। तो law of conservation of mass आपको पता है, Law of conservation of mass जो कि हमारे लवोइजर जी हैं उन्होंने बताया था। उन्होंने क्या बोला था कि सिंपल सी बात है कि matter can neither be created nor be destroyed, ना ही हम उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं ना ही हम उसे क्रिएट कर सकते हैं किसी भी chemical reaction में। एक रिएक्टेंट मास जो होता है वो इक्वल होता है प्रोडक्ट मास के, ठीक है ना, या हम बोलेंगे रिएक्टेंट एटम जो होता है वो प्रोडक्ट एटम के बराबर होता है। तो हम क्यों बैलेंस कर रहे हैं इसको, क्योंकि law of conservation of mass के अकॉर्डिंग ये जो बात कही गई है इसको हमें फॉलो करना है कि जो रिएक्टेंट में जितने एटम हैं उतने ही कितने में होने चाहिए, प्रोडक्ट में भी होने चाहिए। जब दोनों इक्वल होंगे तब ये हमारा रिएक्शन क्या कहलाएगा, बैलेंस कहलाएगा। तो हम उसको बोलेंगे बैलेंस chemical equation, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब जैसे कि आपके सामने यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया हुआ है, why do we need to balance them, जो बात बोली गई है, अब इसमें ही है कि कैसे हम इसको करेंगे और क्यों कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा है कि हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन से रिएक्शन कर रहे हैं और क्या बना रहे हैं, वाटर बना रहे हैं। तो यहाँ पे रिएक्टेंट एटम में क्या क्या है, एच टू है और ओ टू है। प्रोडक्ट में क्या दिख रहा है, एच टू ओ। हमें दोनों में क्वांटिटी देखनी है, बराबर होने चाहिए। तो देखिए यहाँ पर एच टू कितना दिख रहा है, दो है, और यहाँ पे कितना है, दो है। यहाँ ऑक्सीजन दो है, यहाँ पे एक है, मतलब ये बैलेंस नहीं है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, बैलेंस करना पड़ेगा। रिएक्टेंट एटम तो देखिए यहाँ पे कितना दिख रहा है, इतना है, और प्रोडक्ट ये नॉट इक्वल बोल रहा है। क्या बोल रहा है, नॉट इक्वल, मतलब ये इक्वल नहीं है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको इक्वल करना पड़ेगा, इसको बैलेंस करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो आपके सामने दिया है H two plus O two is equal to H two O, जिसको हमने बोला है कि it is not a balance, ये इक्वल नहीं है। तो बैलेंस करने के लिए क्या करते हैं, आपको सिंपल सा सिर्फ क्या करना है, रिएक्टेंट पे ध्यान देना है और प्रोडक्ट पे ध्यान देना है। रिएक्टेंट और प्रोडक्ट में आप देखेंगे किसमें कितनी कितनी चीजें ली गई हैं। रिएक्टेंट में हाइड्रोजन है तो यहाँ पे एक तरफ हाइड्रोजन लिख लीजिए, एक तरफ ऑक्सीजन लिख लीजिए। हाइड्रोजन रिएक्टेंट में टू है, ऑक्सीजन कितना है, टू है। प्रोडक्ट में देखिए यहाँ पे कितना दिख रहा है, टू, और यहाँ पे दिख रहा है वन, मतलब कि ये बैलेंस नहीं है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ पे टू करना पड़ेगा। अब टू करने के लिए देखिए भैया यहाँ आप कुछ कर नहीं सकते हो, आप चेंज कहाँ पे करेंगे, आप चेंज करेंगे आगे। आप यहाँ टू लगाएंगे तो यहाँ पे भी टू हो जाएगा। तो चलिए ठीक है, ये तो टू हो गया, लेकिन हाइड्रोजन देखिए क्या हो गया, फोर हो गया। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, हाइड्रोजन में भी मल्टीप्लाइड बाय टू करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा फोर। तो यहाँ पे ये फोर हो गया, ये टू हो गया, चलो ठीक है। अब इधर देख ले, ये तो टू बैलेंस हो गया, इसके बराबर हो गया, लेकिन यहाँ ये टू है तो इसको भी क्या करना पड़ेगा, टू करना पड़ेगा। मतलब कहने का है कि हम बैलेंस क्यों कर रहे हैं, law of conservation of mass को देखते हुए बात की गई है कि रिएक्टेंट जो एटम है that will be equal to the किसके, प्रोडक्ट के जो एटम है उसके इक्वल होना चाहिए। तो ये दोनों इक्वल ही होने चाहिए, जो भी एलिमेंट जो भी एटम है वो आपके क्या रहेंगे, इक्वल होने चाहिए। तो हमें भी यहाँ पे क्या करना है, इक्वल करना है, और जब ये इक्वल हो जाएंगे दैट इज अ बैलेंस, तो वो हमारे क्या हो जाएंगे, बैलेंस हो जाएंगे। तो हम भी यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इसको बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं जो हमने किया। अब बात आती है कि चलो ठीक है, हम बैलेंस कर दिया, मैडम आपने हाइड्रोजन को ऑक्सीजन से रिएक्शन करवाया, वाटर बनाया और देखा कि यहाँ पे कमी थी, आपने बैलेंस कर दिया। लेकिन रिएक्शन को और भी इंफॉर्मेटिव भी बनाना पड़ता है। तो रिएक्शन को और भी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव बनाने के लिए हमें कुछ फिजिकल स्टेट को यूज़ करना पड़ता है, ठीक है ना। अब फिजिकल स्टेट क्या है, जो भी है देखा जाए तो यहाँ पे सिंबल्स है, अपने को सिंबल्स में बात करें तो सॉलिड यदि है तो हम एस से शो करेंगे, सॉलिड का स्टेट यदि होगा, कोई भी चीज़ सॉलिड स्टेट में होगा तो उसको किससे शो करेंगे हम, एस से शो करेंगे। कोई भी चीज़ यदि हमारी लिक्विड में है तो हम एल से शो करेंगे। यदि वो लिक्विड कई सोल्यूशन में है, मतलब कि कोई भी सॉलिड सोल्यूशन बना हुआ है लिक्विड में, तो वो एक्वस शो किया जाएगा। यदि वो गैसियस फॉर्म में है तो हम शॉर्ट जी से शो करेंगे, ठीक है ना। जैसे कि अभी मैंने आपके सामने रिएक्शन किया था H two plus O two is equal to water, यही किया था, इसको फिर मैंने बैलेंस भी कर दिया था। तो एच टू क्या है, गैस है, तो मैं यहाँ पे गैस शो करूंगी, ये इसको भी गैस शो करूंगी, ये लिक्विड बन गया तो इसको लिक्विड शो करूंगी। ये है फिजिकल स्टेट। आप किसी भी रिएक्शन को बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव बनाना चाहते हो बच्चों, तो आपको क्या करना है, आपको उसमें उसके फिजिकल स्टेट को भी मेंशन करना पड़ेगा। सॉलिड है तो एस, लिक्विड है तो एल, एक्वस है तो ए क्यू, और यदि देखा जाए गैशियस फॉर्म है तो क्या बोलोगे, जी बोलोगे। जी लगाकर आप वहां पर इसको चेंज कर सकते हैं। तो एक चीज़ तो ये है कि आपको फिजिकल स्टेट पे ध्यान देना पड़ेगा। चलिए अब यहाँ पे देखिए फिजिकल स्टेट को देखते हुए एक क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। Zinc metal reactive with dilute sulphuric acid, ये जिंक है, रिएक्शन कर रहा है किसके साथ, सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्शन कर रहा है। जब रिएक्शन कर रहा है तो क्या बना रहा है, ये बना रहा है जिंक सल्फेट, और क्या बना रहा है, हाइड्रोजन, ये चीज़ बना रहा है, ठीक है। तो पहला हमारा मिशन है कि हम देखें ये बैलेंस है कि नहीं। दूसरा ये है कि हमें इसके फिजिकल स्टेट पे ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। तो बैलेंस के देख लेते हैं हम यहाँ पर, जेड एन यहाँ पे एक है, आप इसको ऐसे लिख लीजिएगा, खुद से कोशिश करिएगा बच्चों कि ऐसे तुक्का मारने की ज़रूरत नहीं है। रफ में आप एक तरफ रिएक्टेंट लिखिएगा, एक तरफ प्रोडक्ट, और एक तरफ जितने भी एलिमेंट्स हैं उनके नेम लिखते जाइएगा। तो जिंक है, और जिंक देख लीजिए रिएक्टेंट में वन है, प्रोडक्ट में भी वन है। फिर हाइड्रोजन देख लिया आपने, हाइड्रोजन रिएक्टेंट में टू है, प्रोडक्ट में भी क्या है बच्चों, टू है। फिर देखिए सल्फर लिया आपने एस, एस भी देखिए दोनों में क्या है, वन वन है। फिर ओ यहाँ पे फोर, यहाँ पे भी फोर, ओ दोनों जगह फोर। हमने क्या देखा कि ऑल आर इक्वल, सब इक्वल दिख रहे हैं। इसका मतलब ये है बच्चों कि हमारा chemical reaction तो बैलेंस है।
अब हमें दूसरा काम क्या करना है, फिजिकल स्टेट पे, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ोगे तो फिजिकल स्टेट समझ में आती है। जिंक मेटल, मेटल मतलब सॉलिड, तो आप यहाँ क्या लगा दोगे, एस लगा दिया। React with dilute sulphuric, dilute मतलब पानी में बनाया गया सोल्यूशन है, इसका मतलब वो एक्वस है, एक्वस मतलब ए क्यू, तो आप यहाँ लगा दोगे ए क्यू, ठीक है। To form zinc sulphate solution, फिर मिला क्या, सोल्यूशन मिला, that is Z N S O four aqueous. और क्या मिला, हाइड्रोजन गैस मिला, तो आप एस टू में गैस का सिंबल लगा दोगे। तो ये क्या है, it is a physical state, और इससे आपका जो रिएक्शन है और भी इंफॉर्मेटिव हो जाएगा और भी बेस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये चीज इसमें करनी पड़ेगी। तो chemical reaction में जो हम देखते हैं, यहाँ तो ये क्वेश्चन है, हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। जैसे कि आज हम बात ही करते हैं कि हमें chemical equation और उसको बैलेंसिंग सीखना है। क्या होता है कि आपने बच्चों देखा क्या कि chemical reaction जब हम कर रहे हैं और रिएक्टेंट जान गए कहाँ होते हैं, प्रोडक्ट कहाँ होते हैं, ठीक है, ये चीज़ आप जान चुके हैं। फिर आपको पता है कि सिंबल्स और फॉर्मूले को यूज़ करने हैं। आप ये भी जान गए कि फिजिकल स्टेट को भी यूज़ करना होता है अपने को, सॉलिड है तो एस, लिक्विड है तो ये चीज़ें हैं। और इसके अलावा हम और क्या आइडेंटिफाई कर पाते हैं, ये भी टॉपिक मैं आपको पढ़ाऊंगी, changes occur during chemical reaction. मतलब आज आप बैलेंस करना सीख जाओगे, लेकिन अभी आपको एक पॉइंट और मुझे समझाना है आगे कि क्या क्या चेंजेस होते हैं। कभी कभार जब रिएक्शन होता है तो कलर में चेंज दिखता है, कहीं भी कभार रिएक्शन होता है तो गैस इवॉल्व हो रही होती है, ठीक है ना, कहीं गैस मतलब बोलते हैं ना कि गैस प्रोड्यूस हो रही है, इसका मतलब कहीं कहीं आप देखेंगे तो टेम्परेचर चेंजेस दिखेगा, कहीं आपको टेम्परेचर एब्जॉर्ब हो रहा है मतलब हीट एब्जॉर्ब हो रही है, और कहीं कहीं क्या होता है हीट इवॉल्व हो रही है, कहीं ना कहीं हीट प्रोड्यूस हो रही है, मतलब जिसको हम एक तरीके से यही बात बोलते हैं। कहीं आप देखोगे प्रेसिपिटेट बन रहा होगा, मतलब आप देखोगे क्या कि कई तरीके के चेंजेस होते हैं chemical reaction में। दैट्स वाई हम इसको क्या बोलते हैं, chemical reaction बोलते हैं, नहीं तो हम इसको chemical reaction नहीं बोलते, हम बोलते हैं एक फिजिकल चेंज हो रहा है, क्योंकि एक नई चीज बनती है, नई प्रॉपर्टी, नई कलर, नई कुछ भी हो सकता है। टेम्परेचर चेंज होने से हो सकता है, टेम्परेचर में वेरिएशन होने से हो सकता है, गैस बन सकता है, या इसमें प्रेसिपिटेट, मतलब कुछ भी बन सकता है, तभी तो वो chemical reaction है। और इतनी जल्दी वो रिवर्स नहीं हो पाएगा, वो रिवर्सिबल इतना ईजिली नहीं हो सकता है। और फिजिकल मेथड के थ्रू तो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है किसी को भी रिवर्स कर पाना कि हम रिएक्शन को फिर से रिवर्सिबल कर देंगे, नहीं तो रिएक्शन इज नॉट पॉसिबल, वो ज़्यादातर इरिवर्सिबल होती है, ठीक है। तो आप समझ चुके होंगे कि क्या-क्या चीज़ें chemical reaction में होती है और इक्वेशन में, और बैलेंस का भी आपको फंडा समझ में आ चुका है। अब हम चलते हैं कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि आपको कितना समझ में आया है। आप भी फटाफट कॉपी उठाइए, पेन उठाइए और जल्दी से करना स्टार्ट करिए। आपके सामने ये क्वेश्चन दिया हुआ है और ये ऑप्शन भी दिए हुए हैं और आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा ऑप्शन है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है C six H twelve O लिखा हुआ है और ये रिएक्शन हो रहा है ऑक्सीजन के साथ। यहाँ पे जो ब्लैंक दिया इसका मतलब यहाँ पे कुछ आएगा। ओके, बन क्या रहा है, सी ओ टू बन रहा है और वाटर बन रहा है। इसका मतलब है कि ये रिएक्शन आपको अच्छे तरीके से समझ में आ रहा है कि रिएक्शन क्या है, it is a respiration reaction, है ना, क्योंकि देखिए हम एनर्जी लेते हैं और ऑक्सीजन लेते हैं और क्या फॉर्मेशन होता है, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है, ठीक है ना। तो ये एक तरीके से रेस्पिरेशन की प्रोसेस जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही फेमस रिएक्शन है जो बचपन से बच्चे जानते हैं कि सांस लेते हैं छोड़ते हैं तो क्या होता है, अच्छे तरीके से अपने को पता ही होता है। तो यहाँ पे देखते हैं कि अपने को बैलेंस करना है कि बैलेंस है कि नहीं है। तो जैसे मैंने आपको बताया है वैसे तरीके से ही आप करिए, एक तरफ लिखिए रिएक्टेंट, एक तरफ लिखिए प्रोडक्ट और एक तरफ नाम लिख लीजिए एलिमेंट का। ठीक है, चलिए थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं कि आपको और अच्छा लगे। हमारे पास कार्बन दिया है, कार्बन जो है वो रिएक्टेंट में टू है और प्रोडक्ट में वन है। ओके, हाइड्रोजन जो दिया हुआ है हमारे पास वो रिएक्टेंट में सिक्स है और यहाँ देखिए कितना दिया हुआ है, टू दिया हुआ है। ऑक्सीजन ले लीजिए, ऑक्सीजन देखिए यहाँ पे थ्री दिया हुआ है, कितना दिया ऑक्सीजन, थ्री दिया हुआ है। और यहाँ देखेंगे तो आप दिया है यहाँ पे थ्री, मतलब कि फिर से देखिए कार्बन टू है, यहाँ वन है, टू एंड वन है। हाइड्रोजन यहाँ सिक्स है, वहां पे देखिए टू है, सिक्स टू कर लिया। फिर रिएक्टेंट में देखिए ऑक्सीजन कितना है, two and plus one three है, थ्री मैंने ले लिया। और यहाँ देखिए कितना है, टू प्लस वन थ्री, मतलब इतना है। इसका मतलब है कि यहाँ पे देखिए ये दोनों भी सेम नहीं है और ये दोनों भी सेम नहीं है। तो आपने को क्या करना है, इसको भाई बैलेंस करना पड़ेगा। तो बैलेंस करने के लिए पहले देखते हैं कहाँ से अपन स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए सी टू एस सिक्स है और हमारा कार्बन यहाँ पे दिख रहा है दो और यहाँ पे दिख रहा है कार्बन एक, मतलब कि यहाँ पर तो अपने को चेंज करना पड़ेगा। साथ साथ हाइड्रोजन देखो यहाँ पे सिक्स दिख रहा है रिएक्टेंट में, हाइड्रोजन सिक्स दिख रहा है रिएक्टेंट में, और मतलब यहाँ पर देखिए लिखा है टू, ये भी चीज दिख रही है अपने को कि यहाँ पर ये टू लिखा है तो क्या ये चीज होगा कि नहीं होगा। दूसरा फिर यहाँ पे लिखा है ऑक्सीजन थ्री है और इधर भी ऑक्सीजन थ्री है, तो अपन को क्या करना पड़ेगा, पहले सिंपल तरीके से देखते हैं कहाँ पर हम क्या चीज कर सकते हैं। तो सिम यहाँ पे यदि मैंने थ्री लगाया तो ये हो गया सिक्स, क्या हो गया ये सिक्स हो गया प्लस वन सेवन हो गया इस जगह पर। जब मैंने यहाँ पे ये लगाया, सिंपल सी बात है जब आपके सामने भी दिख रहा है, और यहाँ पे मैंने क्या लगा दिया, टू लगा दिया। अब टू लगाया तो क्या देखिए ये बैलेंस हो पाएगा। यहाँ पे कार्बन टू था, इधर भी मैंने कार्बन को टू कर दिया है, ठीक है। तो दोनों जगह पे हमारे कार्बन तो टू टू हो गए, ऐसा बोला जा रहा है, ठीक है। अब कार्बन तो हमारे दोनों जगह पे टू टू हो गए, चलो ठीक है भाई। दूसरी बात देखते हैं हाइड्रोजन, हाइड्रोजन यहाँ पे सिक्स है और अभी यहाँ पे बेचारा हमारा हाइड्रोजन क्या पड़ा है, दो का दो ही पड़ा है, हमने उसको कुछ भी नहीं किया। अब इसको भी सिक्स करने के लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, थ्री लगा देते हैं। मैंने थ्री लगा दिया तो थ्री टू जा सिक्स हो गया, इधर भी सिक्स हो गया, मतलब मैंने इस जगह पे मल्टीप्लाई थ्री कर दिया तो ये क्या हो गया, सिक्स हो गया। तो हाइड्रोजन भी मेरा क्या हो गया, सिक्स सिक्स हो गया। ऑक्सीजन देखिए यहाँ पे कितना है, सेवन है, और यहाँ कितना हो गया थ्री, और यहाँ पे कितना दिख रहा है फोर, फोर और थ्री कितना हो गया, सेवन हो गया, और इधर भी सेवन, मतलब ऑक्सीजन दोनों जगह सेवन सेवन अब अपने को दिख रहे हैं। यहाँ देखिए थ्री टू जा सिक्स प्लस वन सेवन, और यहाँ कितना है टू टू जा फोर प्लस थ्री सेवन हो गया, बैलेंस हो गया। कार्बन देख लिया, यहाँ पे टू है, यहाँ पे भी टू है, टू टू कार्बन भी हो गया। हाइड्रोजन देखा यहाँ सिक्स है और यहाँ पे थ्री टू जा सिक्स हो गया, सिक्स सिक्स हो गया, मतलब हमारा बैलेंस हो गया। अब ऑप्शन में देखिए क्या है, कहाँ पे ये ऑप्शन सही है हमारा, C six two C two S six O यहाँ पे था, थ्री ओ टू लिया, two C O two and three S two O, ये वाला, मतलब option two will be right. आपको बैलेंस करना है, दोनों तरफ की, आपके दोनों तरफ के एटम या एलिमेंट क्या होने चाहिए बच्चों, बैलेंस होने चाहिए। यदि बैलेंस नहीं है तो आपको बैलेंस करना सीखना पड़ेगा अच्छे तरीके से। यही रिएक्टेंट और प्रोडक्ट को लिखकर आप करते जाएंगे। देखिए यहाँ पे ये इसका आंसर था। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है the correct balance equation for the reaction. अब यहाँ पे फिर से ये रिएक्शन दिया है और आपसे बोला है कि इसको करेक्ट करिए, तो फिर से आप यही करेंगे, एक तरफ लिख लीजिए रिएक्टेंट और एक तरफ लिख लीजिए प्रोडक्ट। पोटेशियम है, पोटेशियम वन है यहाँ पर रिएक्टेंट में, और यहाँ पर पोटेशियम को ऐसे लिख लीजिए, यहाँ पे टू है प्रोडक्ट में। नाइट्रोजन देखिए क्या दिया हुआ है, नाइट्रोजन दिया है यहाँ पर वन और प्रोडक्ट में कितना दिया हुआ है, वन दिया हुआ है। ऑक्सीजन लिखिए यहाँ पे थ्री और थ्री सिक्स है, मतलब ऑक्सीजन दिया है सिक्स रिएक्टेंट में और यहाँ पे भी थ्री और थ्री सिक्स है, प्रोडक्ट में भी सिक्स दिया हुआ है। तो ये चीज़ हो गई। अब बचा क्या, हाइड्रोजन। हाइड्रोजन आपके अब दिया हुआ है टू रिएक्टेंट में और यहाँ पे दिया है वन, ये चीज़ दी हुई है, ठीक है। तो के भी हो गया, एन भी हो गया, ओ भी हो गया, एच भी हो गया और भाई कार्बन भी है। कार्बन देखिए यहाँ पे कितना है, वन है कार्बन, और यहाँ पे कितना दिया हुआ है, वन। तो अब अपने को देखना है इसको कि अपन कैसे बैलेंस कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात, प्रोडक्ट में के दिख रहा है टू, जो यहीं पे दिख रहा है टू, और यहाँ पे देखिए सिंगल है, तो भैया हम यहाँ पहले टू करके देख लें तो ये दोनों बैलेंस हो जाएंगे, ठीक है। के इधर भी टू हो गया, इधर भी टू हो गया, इसका मतलब इस जगह पे भी मैंने क्या कर लिया, टू कर लिया, ये दोनों बैलेंस हो गए। नाइट्रोजन देख लेते हैं, नाइट्रोजन देखिए यहाँ पे वन है और यहाँ पे दिख रहा है टू। चलो तो एक काम करते हैं, मैंने यहाँ पे भी टू लगा के देख लिया, क्योंकि नाइट्रोजन के अब यहाँ तो कुछ कर ही नहीं सकते, जो करना है यहाँ करना है, तो यहाँ पे टू हुआ तो मैंने यहाँ पे भी टू लगा के देख लिया, तो दोनों जगह देखिए क्या हो गया, टू से मल्टीप्लाई हो गया, ये भी बैलेंस हो गया। अब देख लीजिए ऑक्सीजन कितना है, थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस यहाँ पे कितना बोल रहे हैं थ्री, मतलब कितना हो गया, नाइन ऑक्सीजन हो गया। और इधर देख लीजिए थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस थ्री, यहाँ पे भी नाइन हो रहा है, मतलब यहाँ तो ऑक्सीजन हमारे क्या हो गए, दोनों जगह पे नाइन नाइन हो गए। अब यही हो गया, देखिए थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री हमारा ये है नाइन हो गया, इधर भी देखा थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस नाइन। अब क्या बचा, के हो गया, एन हो गया, ओ हो गया। एच देख लीजिए यहाँ पे एच टू है, यहाँ पे भी एच टू है, मतलब इधर भी मल्टीप्लाइड बाय टू कर लिया था तो मतलब टू हो गए हमारे, तो एच भी बैलेंस हो गया हमारा। अब बचा क्या हुआ है, कार्बन, कार्बन वन है, वन हो गया, तो पूरा का पूरा देखिए मैंने बैलेंस कर लिया। तो मैं क्या देख रही हूँ, मैं सिर्फ ये देख रही हूँ कि चेंजेस कहाँ पे आ रहे हैं, ये टू की एन ओ थ्री और टू एच एन ओ थ्री, और कोई चेंज नहीं है। मतलब ये आपको सिर्फ मूर्ख बनाने के लिए इसे ब्लैंक दिया हुआ है, यहाँ पे कुछ नहीं आएगा, ठीक है। अब देखिए क्या ऑप्शन में कहीं ऐसा आ रहा है, टू के एन ओ थ्री, टू के एन ओ थ्री है, ठीक है, ये रहा। फिर ये तो उधर पॉसिबल ही नहीं हो पाएगा, ये नहीं होगा। Two K N O three plus H two C O three plus K two C O three plus two H N O three, ये है आपका ऑप्शन। तो first option will be a right answer, ठीक है ना। समझ के बच्चों की रिएक्टेंट और प्रोडक्ट पे ध्यान देना है, उसको बैलेंस करते हुए आपको चले जाना है, तो आप करते इजीली कर पाओगे। अब दूसरा देख लेते हैं क्वेश्चन फिर से क्या है। देखिए ये तो इसका ऑप्शन आंसर आ गया जो आपके पास है। दूसरा कहाँ चला गया, हाँ ये। अब यहाँ पे आप देखिए इसको भी बैलेंस करना है। चलिए ये क्वेश्चन आपके लिए है, आप इसको बैलेंस करिए, बहुत ही ईजी है। कैल्शियम क्लोराइड है, ठीक है ना, और कैल्शियम क्लोराइड किसके साथ कर रहा है, ट्राई सोडियम फॉस्फेट से रिएक्शन कर रहा है। क्या बना रहा है, ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट बना रहा है। इसके अलावा क्या बना रहा है, सोडियम क्लोराइड बना रहा है। और आपको ये बैलेंस करना है, ये चार ऑप्शन है, फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए और जल्दी से आप इसका आंसर करिए। और करने के बाद इसका आंसर आप कमेंट में देखेंगे कि इन चारों में से क्या ऑप्शन होगा, ठीक है ना। वेरी ईजी, यही करना है, रिएक्टेंट और प्रोडक्ट पे आपको ध्यान देना होगा। आगे ना देखने के लिए मैं आंसर नहीं दिखाऊंगी और फटाफट मैंने आगे बढ़ गई हूं कि आपको आंसर ना दिखे। तो आपके सामने ये क्वेश्चन है, एन टू रिएक्शन कर रहा है ओ टू से और क्या बना रहा है, एन टू ओ फाइव बना रहा है बच्चों, ठीक है ना। अब आपको इसको बैलेंस करना है। यहाँ पे फाइव दिया है, इसका मतलब कोई भी चीज़ जो होगा वो टू से मल्टीप्लाई कर दोगे, तो यहाँ पे फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, फाइव टू द टेन, यहाँ पे देखो टू फाइव द टेन हो गया, तो ये हो गया, ये फोर हो गया, तो ये टू हो गया, तो two N two plus five O two is equal to two N two O five हो जाएगा बच्चों, ठीक है ना। तो देखिए फोर फोर हो गए और five to the ten, five to the ten हो गया, तो इस तरीके से बैलेंस हो जाएगा। तो आप इसको बैलेंस कर लेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, और नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ, चलिए तो आंसर है इसका, बताने की जरूरत नहीं है तो आपको समझ में आ ही चुका होगा। नेक्स्ट है what is the balance equation for the reaction of photosynthesis. देखो भाई फोटोसिंथेसिस में जरूरत किसकी पड़ती है, एक तो पानी और एक हमारा कार्बन डाइऑक्साइड, ये दो चीजें रहती हैं, ठीक है ना। और बनाते क्या है, ये बनाते हैं C six H twelve O six, मतलब हमारे लिए एनर्जी जो तैयार की जाती है। और इसके अलावा क्या है, इसके अलावा ऑक्सीजन, यही चीज़ मिलती है अपने को। सिंपल सी बात है कि यही चीज़ मिलती है। सी सिक्स पहले ही लिखा है तो भैया यहाँ पे सिक्स लिखना पड़ेगा। सी सिक्स हो गया, तो अब यहाँ पे देखिए ओ टू कितना, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व हो गया, और यहाँ पे दिख रहा है ये, और यहाँ देखिए कितना दिख रहा है आपको, सिंपल सी बात है, देखिए यहाँ पे सिक्स दिख रहा है और वहाँ पे ओनली टू दिख रहा है। तो यहाँ पे भी देखिए हमने क्या लगाया, सिक्स लगा दिया, तो अब ये भी ट्वेल्व हो गया और ये हाइड्रोजन भी ट्वेल्व हो गया, ये बोथ, ये भी ट्वेल्व, ये भी ट्वेल्व हो गया। अब इधर देखिए सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ये सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व ऑक्सीजन हो गया, और यहाँ देखिए क्या है, सिक्स है, और यहाँ पे भी मैंने देखिए लगा दी है। सिंपल सी बात है कि यहाँ पर आपको कहाँ लगाना पड़ेगा, तो आप यहाँ पे लगा के देखिए, तो यहाँ पे कितना हो रहा है, ये सिक्स कार्बन है तो ये सिक्स कार्बन हो गया, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व हो गया। और यहाँ पे देखिए कितना हो गया, ट्वेल्व के साथ साथ ये भी हो गया अपना सिक्स और ऐड कर दीजिए। यहाँ पे सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व हो गया और सिक्स और ऐड कर दीजिए, हाइड्रोजन ट्वेल्व हो गया, हाइड्रोजन ट्वेल्व हो गया, कार्बन सिक्स हो गया। देखिए इस तरीके से आपका ये बैलेंस हो गया। तो आपको सिर्फ रिएक्टेंट प्रोडक्ट लिखिए, मैंने जल्दी जल्दी में बताया क्योंकि आपको समझ में आ चुका होगा। रिएक्टेंट और प्रोडक्ट में लिखकर आप निकालने की पूरी तरीके से कोशिश करिएगा और देखिए इस तरीके से आपके सामने ये आंसर ये वाला आ जाएगा, six C O two, six S two O, six six S twelve O six plus six O two, ठीक है ना। सिक्स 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 ही चेंजेस आपको यहाँ पर दिखाई पड़ा है। तो इस तरीके से ये कुछ chemical reactions मैंने किए और chemical reactions इसलिए करना मैंने जरूरी समझा कि आपको बैलेंस करना समझ में आए। तो बैलेंस करना अब आपको समझ में आ चुका होगा कि रिएक्टेंट मास और प्रोडक्ट मास या रिएक्टेंट एटम और प्रोडक्ट एटम क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। और हमारा मेन मिशन भी क्या है, इसको इक्वल करना। तो आज आपको chemical equation समझ में आ चुका होगा, chemical reaction तो बहुत पहले समझ में आ चुका होगा क्योंकि पहले भी मैंने उसका एक वीडियो बना ही चुकी थी। chemical equation भी आप समझ चुके हैं, बैलेंस करना भी आप बहुत अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे। अब इसके बाद एक पॉइंट और रह गया है, चेंजेस अगर ड्यूरिंग chemical reaction, हम उसको कर लेंगे। और करने के बाद पहले हम chemical reaction के ऊपर बहुत सारे बैलेंस करने की कोशिश करेंगे। बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे लेकर आऊंगी मैं आपके सामने जिसमें अपने को बैलेंस करना है, ठीक है ना। तो थोड़ा सोच सोच के मस्ती कर करके हम बैलेंस करने की कोशिश करेंगे कि आपको याद हो जाए। फिर उसके बाद हम टाइप्स ऑफ chemical reaction की डिटेल वीडियो के साथ आएंगे। Thanks for watching this, bye bye.